जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। तो जिस वीडियो का आप सभी को बेसब्री से इंतजार था, जिस वीडियो के लिए आप सभी के बहुत से कमेंट आ रहे थे, तो फाइनल वीडियो आ चुकी है। जहां दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा ग्यारहवीं के विषय फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र का आपका जो दो जनवरी का जो पेपर है, तो इस वीडियो में आपको मैं आपका जो अर्धवार्षिक का जो पेपर हो तो बताने वाला हूँ। साथ ही आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ वो वार्षिक में भी आपको काम आने वाले, तो इन क्वेश्चनों को तैयार अच्छे से कीजिएगा। तो यहाँ पर आप सभी को मैं बताता हूँ कि आपका जो इस वीडियो में आपको मैं पाँच नंबर के क्वेश्चन बताऊँगा। ये पार्ट वन वीडियो है जिसमें आपको पाँच नंबर के क्वेश्चन बताए जाएंगे। इसके बाद आपको पार्ट टू वीडियो में चार नंबर के क्वेश्चन बताए जाएंगे। फिर पार्ट थ्री में आपको तीन अंक के और पार्ट टू में आपको दो अंक के और पार्ट वन में आपको एक नंबर के क्वेश्चन बताए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ये पार्ट वन वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इसमें ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले पाँच नंबर के क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ कि आपको कक्षा ग्यारहवीं के विषय फसल उत्पादन और उद्यान शास्त्र में आपको पाँच नंबर के टोटल जो दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने पाँच नंबर के टोटल दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस प्रकार आपके टोटल कितने पाँच नंबर के मतलब दस अंक कवर होने वाले। इस वीडियो में आपके दस अंक कवर होने वाले। तो यहाँ पर आपका जो पांचवा जो पाँच नंबर के क्वेश्चन है उसमें आपका एक उन्नीसवां क्वेश्चन और बीसवां क्वेश्चन, कौन सा उन्नीसवां क्वेश्चन भी आपको पाँच नंबर में पूछा जाता है और बीसवां क्वेश्चन भी आपको पाँच नंबर में पूछा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके लिए आपको कौन से क्वेश्चन तैयार करना है। तो यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ, लेकिन इससे पहले आपको अपने दोस्तों की वीडियो को शेयर करना है। अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो शेयर कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका जो फसल चक्र का जो चैप्टर उसमें से आपको पाँच नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप ब्लू प्रिंट देखोगे तो वहाँ पर आप समझ जाओगे, और अगर आपको ब्लू प्रिंट नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट कर सकते हो, मैं आपको ब्लू प्रिंट पूरी तरह से समझा दूंगा। तो यहाँ पर आपको तैयार करके जाना है फसल चक्र किसे कहते हैं। फिर आपको ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछा जाएगा, फसल चक्र किसे कहते हैं, फसल चक्र के सिद्धांत को लिखिए। तो यहाँ पर फसल चक्र किसे कहते हैं आप समझ जाए। और आप देखिए फसल चक्र किसे कहते हैं, तो फसल चक्र किसी निश्चित भूमि पर एक निश्चित अवधि में फसल को इस प्रकार हेर फेर करके अथवा एक निश्चित क्रम में परिवर्तन करके लगाना ताकि भूमि की उर्वरता बनी रहे तथा कृषि से अधिकतम लाभ प्राप्त होता रहे, फसल चक्र कहते हैं। तो यहाँ पर फसल चक्र की जो परिभाषा है यहाँ पर मैं आपको बता दिया हूँ। फिर आप फसल चक्र के सिद्धांत लिखिए। तो यहाँ पर फसल चक्र के सिद्धांत निम्नलिखित है। यहाँ पर पहला सिद्धांत है, अधिक पानी चाहने वाली फसलों के बाद कम पानी चाहने वाली फसलों को उगानी चाहिए। दूसरा सिद्धांत, अधिक खाद चाहने वाली फसलों के बाद कम खाद चाहने वाली फसलें लेनी चाहिए। ठीक है, तीसरा क्या सिद्धांत है, उथली जड़ वाली फसलों के बाद गहरी जड़ वाली फसलें लगानी चाहिए। ठीक है, बहुत ही सरल सिद्धांत है, अगर आप एक दो बार पढ़ोगे तो याद हो जाएंगे। और ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, आप तैयार कीजिएगा, पाँच नंबर का क्वेश्चन है, इसे तैयार कर लेते हो तो आपके पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे, तो याद करना है। ठीक है, चौथा सिद्धांत क्या, अनाज वाली फसलों के बाद दलहनी फसलें लगानी चाहिए। ठीक है, फसल चक्र जलवायु के अनुरूप होना चाहिए, जैसे रबी के बाद जायद तथा जायद के बाद खरीफ। ठीक है, छठवां, खरीफ फसलों के पहले चारा चारा प्रदान करने वाली फसलें जैसे बरसीम, रिचका आदि लगाना चाहिए। ठीक है, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फसल चक्र की परिभाषा याद करना है, फिर आपको इसके सिद्धांत भी याद करना है, एक दो बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार किया जाना, तो ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछा जाता है, फसल चक्र किसे कहते हैं, फसल चक्र को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम लिखिए, अथवा में पूछा जाएगा फसल चक्र किसे कहते हैं, फसल चक्र को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम लिखिए। तो फसल चक्र किसे कहते हैं मैंने आपको ऊपर बता दिया। अब यहाँ पर बताता हूँ कि फसल चक्र को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से। तो यहाँ पर सबसे पहला कारक है मृदा की किस्म, मतलब जो मिट्टी है उसकी किस्म। तो यहाँ पर आप इसे पढ़ोगे तो यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा, पूरा पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो की लेंथ वो ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। दूसरा जो कारक है वो जलवायु है। पहला है मृदा की किस्म, दूसरा है जलवायु, तीसरा है सिंचाई के साधन, चौथा है किसान की आर्थिक दशा और पांचवा है बाजार की मांग, ठीक है। अगर आप इसका इसका वर्णन लिखना है, नहीं तो आपको पाँच नंबर नहीं मिलेंगे। आपको ये टॉपिक लिख के तो लिखोगे ही, साथ इसका जो सॉल्यूशन मतलब इसका जो वर्णन है वो आपको करना ही करना है, ठीक है। याद कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नहीं तो इसका जो PDF कैसे डाउन कर सकते हो वो बता दूंगा, ठीक है। यहाँ फिर अब बात आती है उत्तम फसल चक्र के लाभ लिखिए। तो सबसे पहले आपको फसल चक्र की परिभाषा याद करनी है। यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछा जाएगा, फसल चक्र को परिभाषित करते हुए चार लाभ लिखिए। तो फसल चक्र की परिभाषा मैंने आपको पहले ही बता दी है, इसे याद कर लीजिएगा, इसके लाभ देखते हैं। तो फसल चक्र के लाभ क्या है, फसलों की पैदावार में वृद्धि होती है, ठीक है, भूमि की उर्वरा शक्ति कायम रहती है, ठीक है। तीसरा है फसलें रोग और कीटों के आक्रमण से बची रहती है, ठीक है। चौथा है खरपतवारों की संख्या में कमी आ जाती है, खरपतवार अनावश्यक पौधे, ठीक है। और पांचवा मृदा में प्रयोग की जाने वाली खाद का समुचित उपयोग हो जाता है। तो यहाँ पर फसल चक्र की परिभाषा लिखना और पांच लाभ लिखने, पांच चार लाभ लिखने, तो यहाँ पर मैंने लाभ बता दिए। अब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। नहीं तो स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते तो मैं इसका PDF दे दूंगा, आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार किया जाना है जो पाँच नंबर में पूछा जाता है, तैयार करना है गेहूं की खेती का वर्णन निम्नलिखित शीर्षों में, शीर्षकों में कीजिए। मतलब आपको गेहूं की खेती का जो वर्णन है वो निम्नलिखित यहाँ पर आपको जो पॉइंट दिए गए हैं उनके आधार पर बताना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जो गेहूँ की खेती का वानस्पतिक नाम बताना है। तो गेहूँ की खेती का वानस्पतिक मतलब गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या होता है, गेहूं का वानस्पतिक नाम होता है ट्रिटिकम एवेस्टी। दूसरा इसका कुल बताना है, तो इसका जो कुल है कौन सा है, पोएसी मतलब ग्रेमिनी, ग्रेमिनी, ठीक है। तीसरा इसका आपको महत्व लिखना है, फिर आपको जलवायु लिखना है, फिर भूमि लिखना है, फिर भूमि की तैयारी लिखना है, फिर आपको बीज शोधन लिखना है, मतलब गेहूं की खेती के बीज शोधन लिखना है, बोने का समय लिखना है, उन्नत जातियाँ लिखना है, गेहूं की उन्नत जातियाँ कौन सी वो बताना है आपको, फिर बीज दर, सिंचाई, खाद एवं उर्वरक, उपज, कीट, मतलब पूरी खेती का आपको मतलब गेहूं की जो लगाने के बाद काटने तक की जो पूरी वो आपको यहाँ पर वर्णन करना है, ठीक है। इसमें कौन से रोग लगते हैं, उसका निवारण क्या है, ठीक है। यहाँ पर आप पूरी तरह से तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर तैयार करना है अलसी खेती के बारे में। उसी प्रकार एक खेती अलसी खेती होती है, अलसी की जो खेती होती है उसका वर्णन करना है। यहाँ पर आपको टॉपिक बताए गए। फिर आपको यहाँ पर सरसों की खेती, सरसों की खेती निम्न टॉपिकों पर क्या करना है, जैसे कि इसका वानस्पतिक नाम, सरसों का वानस्पतिक नाम क्या होता है, ब्रिसिका कैम्पिस्ट्रिस, और इसका जो कुल होता है क्रूसीफेरस, मतलब ब्रिसी किसे कहते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको तैयार किया जाना है बरसीम, बरसीम की खेती का भी आपको यहाँ पर वर्णन करना है। इसका जो वानस्पतिक नाम होता है यहाँ पर आप देख सकते हो ट्राइफोलियम, ठीक है।
अब यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा। अब बात आती है सर इसका जो PDF किस प्रकार डाउन कर सकते हो, तो इसका जो PDF डाउन करना बहुत ही आसान है। PDF डाउन करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक किया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यह पार्ट वन वीडियो है, फिर आपको पार्ट टू वीडियो भी दी जाएगी। तो पार्ट टू देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ही करना है, जिससे आपको वीडियो की जो नोटिफिकेशन वो मिल सके। और अगर आप इसका PDF डाउन करना चाहते हो तो PDF डाउन करने के लिए आपको सबसे पहले हमारा जो Telegram channel Rupesh hap classes है वो ज्वाइन करना होगा। Telegram Channel की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको हमें Rupesh Hap Classes चैनल पर जाकर फॉलो करना है। जी हाँ दोस्तों, Instagram पर Rupesh Hap Classes चैनल को फॉलो कर लीजिएगा। Instagram की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और पार्ट टू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो अभी के इतना ही, मिलते हैं में बहुत जल्द। जय हिंद।